बच्चों को ठूस ठूस करके खिला रही हैं जो माएँ हैं। अब क्या होता है कि बच्चा टीवी देख रहा है, टीवी में कुछ लगा दिया है या लैपटॉप में या मोबाइल में, ताकि बच्चे का ध्यान वहाँ लगा रहे और बस खिलाना है उसको किसी तरीके से। जितना हमारे माइंड में बैठा हुआ है कि इतना खिलाना चाहिए, तो किसी भी तरीके से वो खिलाना है। तो क्या ये अच्छा है उस बच्चे के लिए लॉन्ग टर्म में या बुरा है? बायोलॉजिकली आप किसी भी साइंटिस्ट से पूछेंगे, किसी भी डॉक्टर से पूछेंगे कब खाना चाहिए, कितना खाना चाहिए, ये बच्चे ज़्यादा अच्छे से जानते हैं। बट हम क्या करते हैं, उनकी इस डिफ़ॉल्ट सेटिंग को ही ख़राब कर देते हैं। जब बच्चे को भूख लगेगी तो बच्चा रोएगा, खाना मांगेगा, उस वक्त दो, उतना ही दो जितना बच्चा मांग रहा है। अगर वो मान लो नहीं मांगता है खाने के लिए या नहीं मांगती है, तो उसके पीछे कोई ना कोई वजह होगी ना। इसका मतलब अंदर से उसकी तबीयत ख़राब है। जैसे जानवरों को बारीकी से ऑब्जर्व करो, जब भी उनकी तबीयत ख़राब होती है वो खाना पीना कम कर देते हैं या छोड़ देते हैं एक दो दिन के लिए। क्यों? क्योंकि नेचर ने मैकेनिज्म हमारे अंदर फीड किया है। बट हम क्या करते हैं, जब तबीयत ख़राब होती है, अरे और खिलाओ, ताकत आएगी इसमें। ताकत नहीं आएगी, ताकत सारी जो है, जो एनर्जी है वो उस खाने को डाइजेस्ट करने में लग जाएगी, जबकि वो एनर्जी चाहिए थी उस बैक्टीरिया से, उस वायरस से या जो भी बीमारी है उससे लड़ने के लिए। तो इम्यूनिटी को हमने और गिरा दिया, उठाया नहीं है खिला करके। तो बच्चे की अपनी जो इंटेलिजेंस है उसको हमेशा बचा करके रखना है, वो उस बच्चे के लिए अच्छा है लॉन्ग टर्म में। तो कभी भी ज़बरदस्ती कुछ नहीं देना है, ना ज़बरदस्ती कुछ खिलाना है।
बच्चे की ओवरऑल हेल्थ देखते हैं, उसका जो साइकोलॉजिकल मेकअप देखते हैं, उसकी एक्टिविटीज़ देखते हैं, उसका बिहेवियर देखते हैं और उससे हमें अंदाज़ा हो जाता है कि बच्चा सेहतमंद है या नहीं। अगर एक बच्चा अपनी उम्र के हिसाब से वज़न मुनासिब है, मैं ये नहीं कहता कि बहुत अच्छा वज़न होना चाहिए, बहुत सारे बच्चे बहुत दुबले होते हैं, सो दुबले होना कोई हर्ज नहीं है, कद मुनासिब होना चाहिए, एक्टिव होना चाहिए और ग्रोथ उसकी होते रहनी चाहिए। अगर ये तमाम चीज़ें हैं, बच्चा खेल रहा है, रोता नहीं है, चिड़चिड़ाता नहीं है, तो इसका मतलब है कि वो सेहतमंद है। होता क्या है कि हम बच्चे को गलत टाइम पे गोलियां, टाफियां, कैंडियाँ, बिस्किट या इस तरह की चीज़ें दे देते हैं, तो उसकी वजह से उनकी भूख मर जाती है और वो खाने के टाइम पे अवेलेबल नहीं होते और फिर वो थोड़ी देर के बाद उन्हें भूख लग जाती है। तो इम्पोर्टेंट चीज़ यह है कि अब उनको डिसिप्लिन किया जाना है कि बेटा खाना आपको हमारे टाइम पे ही मिलेगा, हम तीन टाइम खाना खाएंगे, आप हमारे साथ खाना खाएंगे, हम शाम की चाय पियेंगे, उस वक्त आप फल खाएंगे या कोई बिस्किट या कोई और चीज़ खाएंगे, और अगर मिड मॉर्निंग स्नैक जिस तरह आप स्कूल लेके जाते हैं तो वो आपने लंच लेके जाना है और वो आपने पूरा करना है। सो ये वो चीज़ें हैं जिनको दुरुस्त करने से उसकी आदतें दुरुस्त होंगी और वक्त के साथ साथ वो आपके साथ खाना खाना शुरू कर देगा।
और सबसे जो इसमें इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि माँ बाप को हम यही कहते हैं कि आपने उनको खाने के टाइम पे डांटना मारना नहीं है। अगर वो बच्चे खाना नहीं खाते तो उन्हें प्यार से कह दें कि अब आपका खाने का टाइम हो गया, आपने जितना खाना था एक निवाला दो निवाला खा लिया, अब अगले टाइम तक आपको कुछ नहीं मिलेगा। लामुहाला जब वो चार घंटे के बाद उसको दोबारा खाने के टेबल पे आएगा या खाने के दस्तरखान पे आएगा तो थोड़ी बहुत भूख लग चुकी होगी, तो फिर वो बेशक दो तीन निवाले खा लें। और ज़रा शुरू में टेंशन भी थ्रो करेगा, शुरू में मुश्किलात भी डालेगा, लेकिन वक्त के साथ साथ ये चीज़ें ठीक हो जाती हैं।